नमस्कार सीधी लकीर विद्धेंद्र पुन्डीर में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है चुनाव की डेट डिकलेर हो जाएंगी कल ऐसा चुनाव आयोग ने का है चुनाव आयोग में दो नए आयोग थागे यानि चुनाव आयोग एक तरह से तमाम मेंबर उसमें शामिल हुए और कल वो तारीक भी पता चल जाएंगी देश को जब वो अपनी नई सरकार के लिए वोट डाल कर चुनेगा अलग-अलग हिस्सों में किन-किन तारीकों पर चुनाव होगा ये सस्पेंस कल निकलाएगा और किस दिन काउंटिंग होगी लेकिन उससे पहले पर्शिम बंगाल की मुख्यमंतरी ममता बेनर जी एक बार फिर से चोट ग्रस्त हो गई है एक बार फिर से कहने का आर्थ ये है कि ममता बेनर जी के राजनेतिक जीवन में चोट, हादसे और हमले एक किस्से की तरह साथ चलते हैं और अभी तक की जो यात्रा है उसमें ये चोट, ये हादसे या ये हमले ममता बेनर जी को उनकी राजनेतिक यात्रा में शिखर की और ले जाते हैं यानि हर बार यदि कोई हादसा हो, हमला हो या फिर एक्सिडेंट हो जिसमें वो आगे की तरफ बढ़ती जाती है कल हुआ हादसा या जो घटना है वो बड़ी विचित्र घटना है यूँ तो किसी भी मुक्यमंत्री या किसी को भी चोट लगने पर आप उस पर सवाल नहीं करते हैं आप उसके साथ सहनुभूती करते हैं और आप ये उमीद करते हैं वो जल्द से जल्द ठीक हो ऐसा प्रधान मंत्री और तमाम राजनेतिक अलग-अलग दलों के नेताओं ने ममता बेनर जी को अपने संदेश भेज कर किया भी है लेकिन साथ ही कुछ ऐसे सवाल भी खड़े हुए जिनको लेकर फिर से ये लगने लगा कि क्या चोट से वोट का रास्ता आसान हो जाता है क्या और ये ममता बेनर जी के केस में कुछ जादा दिखता है क्या इस तरह के सवालों के साथ आज हम उस यत्ता की और चलते हैं जिसमें पर्शिम बंगाल की शेरनी उनको कहा गया है ममता बेनर जी जिन्होंने अपनी राजनेतिक यात्रा एक जुजहारू कॉंग्रेस की यूवा नेत्री के तौर पर की थी जो 1975 में जैप्रकास नारायन की कार पर चड़ कर विरोध प्रदर्शन में निर्त कर देती हैं वो महिला जो 1980 में एकदम यूवा सांसत बनकर इतने बड़े स्टॉल वर्ड को हराती हैं इसके बाद की यात्रा लगभग जादतर लोगों को मालूम है लेकिन हाद से हमले की शुरुआत 1990 में भी हो गई थी जब उन पर हाजरा में लालू आजम नाम के CPIM के गुंडे ने धारदार हतियार से हमला किया और उनका सर पर कई हड़िया भी तूटी और चोट आई लेकिन उसने उनको पूरे बंगाल की एक ताकत के तौर पर बड़े कांग्रेसी नेताओं के बीच में इस्तापित कर दिया था उसके बाद की कहनिया और भी हैं वो आगे चलेंगे लेकिन आज इस चर्चा पर बात करने के लिए मेरे साथ मेरे सहयोगी तापस हैं जो कौकता से जुड़ रहे हैं मेरे साथ अवैकुमार है जो मुजफरपूर से जुड़ रहे हैं मेरे साथ विरेंदर भट जी हैं सीनियर जानलिस जिन को आप जानते हैं वो लखना उसे जुड़ रहा है यानि आज की जो बाचीत है वो इस तरह से है कि 2021 में 10 मार्च जहां तक मुझे ये तारीख याद है 10 मार्च 2021 के दिन नंदी ग्राम के उस चुनाव की यात्रा को मैं कवर कर रहा था मैं खुद उस वक्त वहीं था नंदी ग्राम में और अचानक जब ममता बनर जी अपने रोड शो को खत्म कर रही थी और आगे की तरफ जा रही थी तब ये ख़बर आती है कि उन पर उनको रिपोर्ट में एक हादसा कहा गया एक दुरगटना कही गई लेकिन उसके बाद जो हुआ यानि चुनाव मैदान में ममता बैनर जी उस समय तक बीजेपी से पीछे दिख रही थी ये अलग बात है कि नंदी ग्राम से वो चुनाव हार भी गई लेकिन इस चोट के बाद इस पूरा बदलाव आया हो जो कम से कम बाद में समिक्षकों ने कहा और बंगाली समिक्षकों ने जादा कहा कि 2002 में से 213 सिटे आसिल करने के चमतकार के पीछे इस हाद से का हाद था अब इस हाद से का जिसमें अभी बहुत सारे पेंच हैं मैं शुरुवात इसलिए तापस से करूँगा तापस पीछे से धक्का दिया गया शुरुवात आई ट्रेड मिल से गिरी शुरुवात आई फिर उसके बाद चलते चलते पैर उनका कहीं उलजा और उसके बाद उससे चोट लगी चोट माथे पर है खून बैता हुआ दिख रहा है तीन टाके माथे पर है एक न जी देखिए ममता बिनर्जी कल से काफी जादा बहतर है और मॉनिटरिंग उनका लगातार चल रहा है से सकेम के डॉक्टर्स एक टीम बनाए है वो उनको मॉनिटर भी कर रहे हाला कि कल जब उनको अस्पताल लाया गया तकरीबन सारे साथ बजे के आसपास उनका काफी पर महँची डॉक्टर की चोट बहुत जदा का और कोई मॉन गहरा नहीं यह और खत्रा बहुत जदा अई लेकिन उनको चौबीस मौनिटरिंग के लिए ममता बैरजी चौन को वह अस्पताल में रखना चाते है लेकिन ममता बैर्नण जी तो मम्ता बैर जी है वो अपना घर जाने के लिए बार बार जिद कर रही थी इसलिए उन्हें घर भेजा गया ताकि वो सुकून से रात को सो पाए ताजा खबर के अनुसार आजसबास उसके सिर पे दर्था कल कॉंशियस तो थी लेकिन काफी जादा दर्था लेकिन आज धीरे धीरे जितना समय बीता वो बहतर म अनरजी जो पोस्टर फिगर है त्रेनमूल कांग्रेस के वो अगर मैदान में ना हो तो फित्रेनमूल के लिए ये तरीपार करना बहुत मुश्किल हो जाएगा तो इसलिए उनको तो चुनाओ मैदान में आना ही है याम उमीद कर रहे हैं और वो जल्द से जल्द वो आना चाहेंगी तो इसलिए वो उनका उनका वो खुद भी अपना अपने हल्द को लेके बहुत जादा कौंशियस हैं खासा ख्याल रख रही है और डॉक्टरों के सलाम अश्वारा के अनुसार वो इस समय घर पे हैं दवाया ले रही है और ठीक है पहले से उनकी जो स्तिती है व आक्टर्स कुछ और कह रहे हैं उनके परिवार के सदस से पहले कुछ और कह रहे हैं फिर दूसरे सदस से कुछ और कह रहे हैं जो हम अगलग-गलग बंगाली मीडिया में देख रहे हैं और यहां तक कि इस बात की भी खबर आईए कि पुलिस इसकी जाच करेगी जेड प्र हो पाया है लेकिन जो डॉक्टरों ने कल कहा था कि शी वस पुश्ट फ्राम बहाइंड यानि पीछे से उन्हें धक्का दिया गया था लेकिन बाद में डॉक्टर ने यह क्लारिफाई कि कि उनको एक हालूसिनेशन के तरह हुआ था क्योंकि उन्हें पर प्रेशर बहुत रहता है वह रात को कम सोटी और और देर रात तक वो काम करती है लेकिन फिर फिर काम में लग जाती है उनका उम्मर काफी जादा गरी वान अव्मर हो चुकी है और जिस तरीके से क्लारिफिकेशन आया है कि ये ब्लैक आउट होने के वज़े से वो गिर गई थी और किसी धारदार चीज से उनके सिर पे चोट लगी थी लेकिंद दूसरी पहलों अगर देखे इसको लेके कई बाते बताई जा रही है जो जिसकी पुष्टी अभी तक किसी ने नहीं की कि उनके साथ किसी की बादचीत हुई थी शायद पीछे से धका लग गया था जिस वज़े से वो गिर गई है इसी वज़े से कुलकाता पुलीस ने एक स्पेशल टीम तयार की है जिसमें एरेस के चु लिफलिंग हुई थी या नहीं इस तमाम पहलियों को इस समय खगाला जा रहा है और जानने की कोशिश की जा रही है कि क्या एक्जैक्ट हुआ था क्योंकि ममताब इनर्ट जी की तब्येत अभी भी खराब है उनसे बहुत ज़ादा उमीद करना उस समय क्या हुआ था ब्लै सर की चोट तक का रास्ता क्या बीजेपी के लिए कोई परेशानी खड़ी करता है क्या ये रास्ता वाकई चोट से वोट की तरफ जो लंबी आतरा साबित करता है 1990 से लेके 2021 की अब आपको लग रहा है कि 2024 में भी ये वोट इस चोट से आएंगे सानुमूती के वोट एमसी ने जो एक दम रिलीज की थी जबकि अक्सर ऐसा होता है कि आप अगर कोई चोट लगती है तो सबसे पहले उस खून को साफ करते हैं और वो कोई भी साफ कर सकता अविरेज जी आपको क्या लगता है कि ममता बेनर जी पैर के प्लास्टक से सिर की पट्टी तक का जब प्रचार करती हैं तो जनता उनके लिए मत पेटिया भर देगी तो यही हाल कुछ ममता बेनर जी का भी है कि वो इतनी अजीब है और जो उनका पिछले 15 साल का कारेकार रहा है 14 साल का यह हम सब आपने देखा है अभी हाल की खटना संदेश खाली की है और तपस ने अभी अभी अपनी रिपोर्ट में शब्द का प्रूक की है है तो ममता ब हालूसिनेशन होना बहुत सभाविक बात है यह कोई नई बात नहीं है हमने यही हालूसिनेशन हमने लालुयादों के संग भी देखा था यही हालूसिनेशन हम और देताओं के संग देख चुके हैं और और हलका हलका यही हालूसिनेशन तमिलनाडू में भी दिख रहा है त तो मम्ता बेनर्ट जी पहली बार ये बहुत साफ दिख रहा है कि संदेश खाली के शमना घटना करम के बाद जो उनका सबसे टरस्टेड वोट था मुसलमानों के बाद बंगाली हिंदू भद्लोक अब उसका भी विश्वास मम्ता बेनर्ट जी में हिल गया है तो ये जो कल ज मेरे संग्य हुआ है लेकिन अभी अभी कोई इसके पीछे कोई कॉंस्प्रेंसी ठीओरी नहीं आई है किसी को इसको पॉलिकल एक्ट्रीब्यूट नहीं दिया गया है और बड़ा अजीब है कि घर के अंदर इस तरह की घटना हो गई और बकाइदा इतना जो चेहरे पे पे हुई थी चुनाव के दौरान हुई थी लेकिन यह घटना घर के अंदर हुई है तो इसलिए इस घटना को अभी तो 24 घंटा हो गया है यह बड़ी नहीं बन पाई है तो अकुल मिला करके यह मेरे पास मंता बेनर्टी का मेटिकल बुलेटिन मैंने नहीं देखा क्या सित है और कितनी उनकी लिए स्वास के लिए वहानिकारा कि मुझे सकी जानकारी नहीं है लेकिन जिस तरह की गिमिक्स वो करती आई है और जो उनका लंबा चिहास रहा है तो तो मुझे लगता है कि यह सीधे सीधे आने वाले लोग सभा चुनाओं से ही जुड़ा हुआ है और म सब्सक्राइब लोग मत दाता है या जो जो मुझे मत दाता है उसके बीच में जो उनका ग्राफ गिर रहा है कहीं न कहीं उसको बचाने का यह प्रयास है और यह कोई ऐसी एकायक ऐसी हटना नहीं हुई है क्योंकि घर के अंदर हुई है तो इट लाक्स कंविक्शन की आखि देखिए यह जो वीजुल आप लोग देख रहे हैं मैं इस यात्रा में भी था यह लंबा 6-7 किलोमिटर का तापस और हम दोनों ही उसको कवर कर रहे थे काफी तेज धूप थी और ममता बनर जी अपने उस पर तमाम उनके तमाम जो लोग थे तमाम कारे करता और बूरी भी बांध कर वो चुनाओ प्रचार पर जब निकलेंगी तो क्या मत पेटिया भर जाएंगी क्योंकि पैर जब उनका प्लास्टर्ड था जब वो उस पर बैठ कर मंच पर भाशन दे रही थी और उसके बाद जब आई तो एक जो भीड का मिजाज था जिसको बहुत सारे लोगो मुझता हूँ अभे जी आकड़ों में क्या कहा गया मतलब तरीका तो वही है कहानियां उसी तरह की है जा उसी तरह रही है चोट अगर लग गई है तो उस चोट को कैसे वोट में बनला जाए ये भी है तरीका लेकिन आप क्या कहते हैं आपका एनलेसिस क्या कहता है जी देखिए पुंडीर साहब ऐसा है कि ट्रस्पेरेंसी नहीं है अगर पिछले बढ़ चोट लगाता तो सब ने जाना था कैसे लगा क्या लगा इस बार हम नों को बताया जा रहा है कि पीछे से किसी बैको यह बैकती था रूप के अंदर हुआ अभी तक इसमें कैसे हुआ फूट जो बारा आए वह भी सीदी रहा तो एक सीदी रहा ओँ ठीक वैसा इन वह बाता है लेकिन वह उएसे बार आए जैसे कि ऑव मतलब की वह अपने आप पर प्रकार की है कि मतलब उन पर काफी एक हो जाए कि भीज्जा देखिए दो चोट लगा हुआ है तो एक साथा दिल में उनके परती भावना है जागरीत होती है लेकिन अगर इसको वोट के तौर पर बात करें तो यह पिछले बार भी हो चुका और ज्यादा दिन नहीं हुआ है बिल्कुल ही नहीं है एलेक्शन अपने दिर्वाध में होगा जिसको जितना वोट पड़ेगा उतना उसको तौर रियाल्ट आएगा लिकिन अगर हम जैसे पिछले लेक्शन पर जरूर इसका असर हुआ था पर फ्रेक्चर आई थी उसका असर जरूर हुआ था उसको भोट अगर गलती से भी हो जाए मैं यह नहीं बोलो कि दूर आया गया है बहुत थोरे पॉकेट में काम कर जाए बहुत थोरे पॉकेट में वीड़ू पॉकेट में उसको बहुत जादा असर मैं नहीं देख रहा हुआ यह मैं आपसे आउंगा आपके पास यह समझने की उस फेज में नंदी ग्राम की वोटिंग के बाद आखड़ी क्या कह रहे थे अगर आपके पास उस तरह कोई डाटा आओगा लेकिन तापस यह जो तरीका है क्योंकि अगर आपको याद होगा मतलब आपने पढ़ा होगा उसके बाद दूसरी जगे जब उन पर हमला हुआ उनिस सो बाण में हमला हुआ जब उस लड़की को लेकर वो अंदर राइटर्स बिल्डिंग में घुज गई फिर नैंटी थी में उन पर हमला होता है जब वो उसमें फिर वापस मददाता को लेकर जो एक धरना विरोध कर रही थी उस पर हमला होता है और उसके बाद सिलसिला है ऐसा नहीं कि एक सिलसिला नहीं लेकिन आप देखेंगे हर एक चोट के बाद उनके लिए जनता का सपोर्ट और वोट बढ़ते जा रहे थे और हालत यह हुई कि जब 98 में उन्होंने TMC बनाई उसके बाद अब ही यह सिलसिला रुका नहीं 2001-2002 फिर लगातार चलता हुआ सिलसिला आपको याद होगा कि 2007 में जब नंदी ग्राम के लिए मिंदापुर के इलाके में जब फाइरिंग भी हुई लोग मारे गए वहां महिलाओं के साथ तादात में रेप की खबरे आई थी 14 लोगों के मरने की खबरे आई थी वो उस समय जो पूरा एक सेंटिमेंट था वो इनके साथ जूरता चला गया महिलाओं पर अत्याचार महिलाओं के खिलाफ रेप इस तरह के ताकत लेकिन इस बार ममताब एनरजी जब घिर रही है तो वो एक ऐसी चीज़ पर घिर रही है जो संदेश खाली जहां महिलाओं के साथ गरीब मजलूम आदिवासी दलेत महिलाओं के साथ रेप करने वाले टीमसी के गुंडों को बचाओ के लिए यानि जो पहले नेता गये थे पार्थो आपको याद होगा जिन्होंने कहा था ऐसा कुछ नहीं हुआ है ये तमाम चीज़ों के बा ये जो आपने और हमने उस पूरी आत्रा में देखा था उनके साथ आगे की तरफ चलती हुए महिला नेत्रियां और उसके बाद पूर्शों की भीड थी तो वो हर जगे ये देखिए स्क्रीन पर भी दर्शकों को दिख रहा होगा कि पूरी भीड महिलाओं की भीड है उसक देख खाली जैसा मुद्दा उनको मिल गया जहां महिलाओं पर है यानि ताकत पर अटेक है वहाँ आपको लगता है कि इस तरह की चीज आपको कोई फाइदा देती हुई दिख रही है वोट और सपोर्ट में जी देखे ममता बेनर जी को डिविडेंट तो जरूर मिलेगा मैं अपने तजूरवे से कह रहा हूँ क्योंकि अगर आप क्रोनोलोजी देखे 1984 में जब सोमनात दाको ममता बेनर जी हराने के बाद जादपूर से पहली बार सांसत बनी उसके 1990 में हाजरा में जब उनका सर फो और बहुत अच्छी तरह बापसी की 1993 में राइटर्स बिल्डिंग के सामने जब अंदादून गोली चलाई कुलकाता पुलीस ने कई लोगों की मौत हुई और यूथ कॉंग्रेस के साथ थी ममता बेनर जी और इतफाक से मैं इस समय राइटर्स बिल्डिंग के सामने ही अच्छी हुई थी तब ममता बेनर जी ने ये ठान लिया था और उन्हें कहा था कि मैं अपने बालों को तब तक नहीं सवारूंगी जब तक लिफ्ट को हम इस राइटर्स बिल्डिंग से खदेर कर बाहर नहीं निकालते दोहजार ग्यारा में आखिरकार उन्हों ने यही क तक शुन्ने हो गए तो ये कही ना कही लोगतंतर के लिए अच्छा नहीं है हम गलती करें तो कौन उस गलती को सुधारेगा कौन हमें दिखाएगा कि हम गलती कर रहे हैं ममता बेनर जी उसी समय सिंगूर और नंदिग्राम बैक टू बैक दो ऐसी घटना हुई पश्ची ब अटैक हुए कुछ जगों पर फिर वो पूलकाता के धरमतला में आई 26 दिन यहाँ पर अंशन पर बैटी प्रदाल मंतरी उस समय के डॉक्टर मनमोहन सिंग वो ही यहाँ यहाँ पर आये थे उनसे मिलने के लिए उसके बाद ममता बेनर जी धीरे धीरे और ताकदवर होने ल हम गए थे और यही बाहर एक गैली है इसी गैली से लोगों को हाथ दिखाई थी और हमने अगर रीसेंट बात करें तो हम नंदिग्राम की बात करते हैं कि नंदिग्राम में जैसा आप बता रहे थे कि जिस तरीके से उन्हें चोट पहुँचिया उसके बाद वो वीलचेर म की उनको जीत हासिल हुआ इस बार अगर लोगसभा चुनाओं की बात करें विदान सभा चुनाओं से लोगसभा चुनाओं के डाइनामिक्स थोड़े अलग होते हैं आपको मेरे से बैतर मालूम है लेकिन पस्चिब मंगाल में साहनूबुती वोट बैंक एक बहुत बड़ बैंकि मंता बेलर जी इस बार लोगसभा चुनाओं में जाते हुए उनके पास कोई इशू नहीं था गर हम दस दिन पहले की भी बात बोले क्योंकि संदेशखाली का इशू, जो था करॉप्षन का इशू पिछले दो सालों से, संदेशखाली का इशू पिछले दो मेने से, पूरी तरीके से त्रेनमूल कॉंग्रेस को घेर लिया था और सारे विरोधी एक जो ठोकर बात कर रहे थे और हमला हमलावर थे उन पर साथ में महिलाओ को हमने देखा संदेश खली और आसपास के इलाकों में किस तरह से वो सरकों पर आ गए त्रेनमूल कॉंग्रेस के महिलाए सरकों पर आ गए विरोध जताने लगी कि ममता बिनर्जी को आना पड़ेगा उन्हें सुनना पड़ेगा हमारी बात लेकिन ममता बिनर्जी ने कोई टिपड़ी नहीं की और जैसे ही सीए का मामला सामने आया तब ये लगने लगा कि एक बहुत बड़ा हतियार बीजेबी ने त्रेनमूल कॉंग्रेस को दे दिया और त्रेनमूल ने बोला कि बीसीए उनका मूल मुद्दा होगा इस लोगसबा चुनाओं में उसी बीच कल रात को ममता बिनर्जी को चोट लगती है वो अस्पताल में जाती है और लहू लुहान वो चहरा जिसको लेकर विवाद भी खड़ा हुआ कि किसी भी हेड अफ स्टेट या हेड अफ दि कांट्री अगर किसी को इस तरह की चोट लगती है तो शायद इस तरह की पब्लिसिटी पार्टी के और से नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि उसमें लॉइन और्डर सिच्वेशन भी बिगर सकता है लेकिन बावजूद इसको जाने त्रेनमल कॉंगरेस के ट्विटर हैंडल से पहली बार ये तस्वीरे सामने आई कि उस्पताल के बेट पे हैं और उनका ये लहुलियान हालत है लेकिन जो सूतरों के मताबिक है कि ममता बेनर्जी कैमपेनिंग में निकलेंगी बहुत जल और ये सहानुबूती वोट बैंक जिसकी बात मैं कर रहा था इसका भी काफी बड़ा योगदान है पस्चे बंगाल के पॉलिटिक्स में खासकर ममता बेनर्जी के लिए क्योंकि कल से लेकर आज तक कई महिलाओं से बत्तब जो गैर राजनेतिक हैं उन महिलाओं से हमने बात किया कुछ ऐसे थे जो बहुत बड़े आलोचक थे ममता बेनर्जी के हर किसी का कहना है कि पार्टी ने किया है लेकिन ममता एक महिला जिस तरीके से पंदरा साल के करीबारा साल से कुछ जादा वक्त वो जिस तरीके से अड्मिनिस्ट्रेशन हैंडल कर रही है जितना प्रेशर वो लेती है लोग जानते हैं कि वो रात को सोती कम है, लोगों के लिए काम करना चाहती है, लेकिन उसके पार्टी के कुछ लोग उन्हें बद्दाम करने की कोशिश में लगे हुए हैं, जुटे हुए हैं, कुछ ऐसी महिलाई भी हैं जिनको benefits मिलते हैं state schemes के, वो भी कह रहे हैं कि ममता दी किसी की बात करें, महिलाओं की बात करें, या फिर कोई आम महिला की बात करें, या राजनातिक विरोधी महिलाओं की बात करें, जो पार्टी का कारे करता है, तो उनके मन में भी कहीं न कहीं ये सानुबुती है, और यही सानुबुती कहीं न कहीं वोट बैंग में तबदील हो जाए ये मैं नहीं कहता कि त्रिनमूल कॉंग्रेस को बहुत जादा सीट मिलेगी या बीजेबी को बहुत जादा सीट मिलेगी ये तो आने वाले चुनाओं में ही समझ में आएगा लेकिन अब देखना होगा कि ममता बेनरजी जब अपने घर से बाहर कदम रखेंगी अगर सर पे उनका बैंडेज बंदा होता है और वो अगर अलग-अलग जिलों में लगातार कैंपेनिंग करती हैं तो उसमें कितना असर पड़ता है अगर मेरे अनुभब की बात माने तो महिलाए खासकर जो जिलों की है और गाउं की महिलाए है जो रूरल बेल्ड की महिलाए है उनका सहानुभूती कहीitan मन्ता बेनरंड जी के पक्ष में ही जाएगा जैसे नरिंदरमोधी बीजेपी के लिए है ठीक वैसे ही ममता बेनरंड जी त्रिनमूल पाटी के लिए वो उस्टर वोमन है पाटी का और उस पूस्टर वोमन अगर इस हालत में केम्पेनिंग करती है तो कही न कही जो रूरल वोट बैंक है वो कही न कही त्रिडमोन कॉंग्रेस के खाते में जाने के एक बड़ी संभावना कम से कर मुझे इस समय नजर आ रहा है धन्यवाद आपका जुणने के लिए मैं बाकी सबसे बात करूँगा मैं जाता हूँ विरेंजी के पास विरेंजी ये जो संदेश खाली का जवाब है मैं आपी के पास आ रहा था जी विरेंजी आप अपनी बात करें मेरे साथ सही होगी तापस अब जा सकते हैं उनको जाना है जी आप बात किजिए जिस तरीके से फरवरी मार्च में संदेश खाली को ले करके पूरे देश में विरेश में संदेश खाली की जो शमना घटनाओं की चर्चा हुई है और जिस तरीके से पधान मंत्री ने बंगाल में मार्च के महने में अपनी दो यात्राओं के दोरान संदेश खाली को मुद इनर्जी का डिफेस्टिव मेकनेजम है मंगा और और जितनी चेत्री पार्टियां होती है वे उत्तर बरेशों चाहें बिहार हो या या बंगाल हो छे पार्टियों की राजीती चलती ही केवल गिमिक्स के उपर है ट्रंप काट करहारें पेशलती है आज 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 यह का गया क्योंकि कोई रड़ेटरी पार्टी प में सबसे बड़े बड़ती है उनगे पास कोई webs और imp익 00 समाज़ पायर की नहीं होती मैंन है पाटी माने ही होता है सुप्रीमों नेता स्विये वह कोई है नंबर दो है उनका बथीज़ा है तो चुनाओंस सर पर है संधेश-मधिवाला ग÷्टना हो चुकी है तो जो है कहीं न कहीं यह मन में संदेव उत्पन करता है यह चुनाव से जुड़ी हुई यह एक पोलिटिकल डिफेंसिव मेकनिजम त्रेडमूर कॉंग्रेस ने बहुत सोचे संवित तरीके से इसको यह काट खेला है और मंत्रा बेनर्जी की एक बात और भी है वो जब भी आती ह से जंको बीचने निकलती हैं तो हमेशा वह प्लास्टिक चपल पहचती है वकल जब उनको प्लकी भी उनको किसी महंघ प्र् her प्राइवेड में साल उनको संपाल में ले जाया गया कि वह कौमणर हैयं फौलल के नेता है तो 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 और जब उनके फैल पर चोड़ी अगर वह बनी रहती है तो अगर पचीस तक अपना चुकि उनका मुख्यमंत्री पद बना रहेगा अभी तो ऐसा वो है क्योंकि तब वो जो है विधान चंदराय का रिकॉर्ड तोड़ देंगी यानि जोती वसू के बाद दूसरे नंबर पर आ जाएंगी जो राज्य की आजसे को राजनीती में इस्तेमाल किया गया उसको अगर हम ममताब एनर्जी की तरफ देखते हैं तो ममताब एनर्जी के लिए तो ये एक बड़ा लंबी यात्रा में जगे इसी साल जनवरी में एक हादसा हो चुका कार एक्सिडेंट हो चुका पंचैच चुनाओं में पि क्या कुछ आपको बदलाव की उम्मीद है क्योंकि इस बार पिछली बार की तमाम चीजे एक और मुझे याद आ रही है दो लाइने वैसे तो लंबी है कवी ता लेकिन बहुत ही अच्छी है जिन सीडियों से जाते हैं हम उनी सीडियों से आते हैं हम है ना सीडिया कभी खत नहीं होती उननती की हो या अवनती की श्रीकांत वर्मा की लाइने लेकिन आपको लगता है कि कई बार क्या होता है जब हम लगातार एक चीज को दोहराते हैं तो उसी चीज से जिसको हम जिसने हमको नायक बनाया वो हमको विदूशक में बदल कर रख देती है आपको क्या है कि क्या 69 एयर जो पॉलिटीशन्स हैं ये जो ममता बेनर जी है जिनकी एक एक बात पर बंगाल कम से कम 2011 के बाद तो जान छिड़क रहा है अभी क्या वोट छिड़क पाएगा वोट वोटों से भर देगा जी देखिये अगर हम वेश्ट बेगाल के राजितिक हालात की बात करें तो वहां हालात काफी बदला हुआ है बिल्कुल सही बात है कि विदान सबाद चुनाओं के बाद वहां पर जो भाजपा के कर्श करताओं पर मैंने हबले हुए अटैक हुए फिर उनके पो लोग थो देख रहे हैं वस्वी देख रहे हैं और आपका चैनल दिखा रहा है उसके अधार पर हम बोल सकते हैं कि वहां की सिती में मतलब मता बनर जी के लिए उत्ता पक्ष में तो नहीं है बराबर की लड़ाई है या जब लोग सभा का चुड़ाव है तो वहां डरे द्रेद्र ब काट दिया जाए तो कोई अश्चर्च की बात एंडर नहीं होगी तो इस करण में हम देख रहे हैं और मदा बनर जी का चोट कम लगा है हलाकि में को बात मेरी फुरी सिर्पैथी है मुरी हम दर्जी है अब सबको पता था कि यह क्या दो दिन में एलेक्सर करना उसमें ढून जाना उसी करण उनका लगा है चोट लग गया है तो फिर इस तरह और चोट के बारे में कुछ मतलब बात सामने वे आ नहीं रही है तो माना कि ठीक है चोट उनका डेश्राल भी हो सकता है डेश्राल ही जैसा भी हो लेकिन एक प्रकार का सिपाथी उनका काडर्स के द्वारा ज़रूर प्राप्त करने का प्रयास किया जाएगा लेकिन पिछले बाद उनके अपने सीट पर नदी ग्रावपर उनका भार गई थी और कितने अला पहग एक बन ज्यादा पोर नहीं था वोनगा नाइंट फाइट फाइट सीफ पोर से चुरा भारी थी और ऐसा रही किवे नहीं किया तो देखने वाली बात होगी किसका किया असर है कैसा आफार आ रहा है लेकिन अगर हम बहुत कि बात करें तो बहुत अभी इवेली वाइड है जो दरह बराबर में और देखने है कि अभी कैसा रिजल्ट कैसा अब के बाद जो इदका सी पैट थी या बीजेपी का अपना जो कैबीर है कैसा कैबीर बढ़ता है कैसे के डिजेट का मतलबी सेलेक्शन होता है उसके अधार परोग आगे बात करें तो कन्या स्री योजना में विरेन जी पहला नंबर दिया गया था बंगौल को ममता बैनर जी को उस सब में चुना गया ताकतवर महिला रही है और नेता तो वो दमदार रही है इसमें कोई शक नहीं है लेकिन ये भी मानना पड़ेगा कि दीदी ओ दीदी के उस नारे को भी उन्ह करण के इतने आरोपों तक यहां तक की जिस तरह से उन्होंने दुर्गा पूजा पर चार बजे के बाद रोक लगा दी थी जिसको हाई कोर्ट में बहुत आपत्ती जनक माना और बहुत सारे एक के बाद एक इमामों को वेतन के फैसले इसके अलावा उन्होंने महिलाओं के लिए एक लंबा काम किया महिलाओं के लिए अपने आपको एक ऐसी और अभी एक मात्र मुझे लगता है मुख्यमंतरी भी वही है महिला मुख्यमंतरी इस देश में तो वह एक लीडर के तोर पर अभी दिख रही है लेकिन कहीं एक ही दाओं जब आप बार-बार आजमाते ह तो लोगों में भी उसका बहुत ज़ादा इंपक्ट नहीं रह जाता और इस वक्त जिस तरह से चुनाओ आर पार का हो रहा है और महिला इशु है इस बार BJP तुला मूल के मुध्डे पर नहीं है, BJP करप्शन के इशु पर नहीं है, BJP इस बार बतवारा, रीजनल और कम्न ये तमाम चीजों पर नहीं है, C.A. का मुद्दा उनको कैसे सपोर्ट करेगा, मुझे समझ में नहीं आता कि मम्ता बेनर जी को उससे कोई help मिलेगी, क्योंकि जो मुस्लिम वोट है, वो 96% से जादा उनको मिल चुका है, यानि वो मुस्लिम लीग से जादा मुस्लिम वोट हास चुकी है, अब महिलाओं के इशू पर है, महिलाओं की इज़त का मामला है, और प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी हर जगे उन्होंने देखिये यात्रा की, और उनकी ताकत, वहाँ बंगाल में भी उन्हीं की ताकत है, अलाकि हम सुबेंदू को लड़ते देखते हैं, सुका नहीं मान रहे हैं कि जब माते पे उनकी पट्टी होगी और वो सभा में जब वो कहेंगी, अलाकि अभी तक ये साफ नहीं हुआ, जेड प्रोटेक्टी मुख्यमंतरी, उनका घर काली घाट में है, उस काली घाट में जहां वो जुग्यों में रहा करती थी, ये का जाता है, मैं खुद गया था, 2007 में, 2007 में मैं गया था जब उनको चोट लगी हुई थी, और उस इलाके में अब आप परिंदा भी पर नहीं मार सकता, उस गली के बाहर ही पूरे पुलिस फोर्स रहती है, आप एक पीस्टू नहीं कर सकते, उस घर तो छोड़ दिये, उस घर के सामने जाकर जो सड़के उस पर खड़े होकर नहीं कर सकते, उनके घर की तरफ टैमरा नहीं कर सकते हैं, घर तो बहुत अंदर जाके गली की तरफ नहीं कर सकते हैं, इसके बावजूद आपको नहीं लगता जब वो माते पर अपनी पट्टी लेके वोट मांगेंगी तो जनता सभनून नहीं है संदेश खाली भी है करफशन भी है और आप अगर करफशन की बात लें तो जिस तरीके से टीचर भरती घोटाले में नगर निकाय भरती घोटाले में उनका मरी एक मंफ्री जेल में है जिस तरइके से केश सरकार ने मंद्रेगा योजना के लिए कई 100 क्रूर रोपार का जो मुक्तान है रासरकार को रोब रखा है यहां तक कि मंद्रेगा जो उनके अधार कार्ड है वो बी डियक्टिवेट कर दिये हैं केश सरकार ने ताकि पेमिन्ट ना हो तो अब बिस्टा चार्ड भी बहुत ज्यादा और आपको अगर ध्यान हो इती मेह ने अपने मार्च में अपनी यात्रा में प्राइम मिनिस्टर ने इसके उपर बहुत जोड़ दिया था यह आपका पैसा है जनता का पैसा है जो आप तक नहीं पहुंच रहा है और उन्हें यह भी मुद्धा उठाया था कि किन सरकार की योजदाओं का लाब मंताब इनर्जी उन तक नहीं पहुंचने दे रही है कि शायद इसके उनका पॉर्ड देकर नुक्सान हो सकता है तो मंताब इनर्जी के खिलाफ अब मुद्ध अब जो है अब मुद्धे एक आएक अब ए तब तक कुछ बुद्धे और बढ़ी जाएंगे जो मैंने देखा है अब तक किजादिती का इतिहास जन्नेता पीक पे आज आते हैं तो फिर फिर उनमें अब मंताब इनर्जी का जो जो इस समय पूर्ट कर कहे हैं में वो जिस स्टेश पे हैं अब वो केवल अपनी के बहुत तेजी से उनके हाथ से फिसर रहा है और कल की घटना उनके घायल होने की यह है यह उसी नेरेटिव पर कंट्रोल फिर से वापस पाने का एक हताशा बरा एक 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 हैं तो मुद्दे अब इनके खिलाब जो है अब एग्रिवेट हो रहे हैं मुद्दों की संख्या ब की दरूबत होती है सारी यही समस्या है तमाजवादी पार्टी किसली में बहुदर समाज पार्टी किसली तो यह भी तो यह तो मंता बेनके की जो पॉल्टिकर जरनी है जो उसका चिहां से उसकी ट्रेक्ट्री है उससे अब लेखें तो मंगता बेरजी मुझे आज की तारिक में बहुत ही पॉलिटिकली वीक विकेट पे दिखाई पड़ती है और और यह जो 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 चोट लगने का जो जो घटना है मैं उसे भी ड्रामा तो नहीं कहूंगा मुझे यह उचित नह रहे हैं जो त्रेंज वहां से अबर के आ रहे हैं बार्टी अंत्या पार्टी को 2019 में 18 सीटे मिली थी अब की वाद इसमें कम से कम आठ से दस सीटों का की बढ़वत्री होने का अनुमान है और वो संख्या घडबर सकती है लेकिन लगमत सभी लोग इस पर एक मत हैं कि बीज आने वाले चुनाओं में अपरेल महीं में सामने आ जाएगा जी एक और आखरी सवाल के तर पर आपके पास आता हूं अभे जी जब मैं 2019 में कॉलकाता के शहर में घूम रहा था तो वहां के जनलिस्त मैंने बात चीत की और तमाम जनलिस्त हमेशा की तरह वहां यही बता रह कर रहे हैं चुकि आप कॉलकाता को समझते नहीं है तो उन्होंने कहा कि दो सीट आनी चाहिए यह अलग बात है जब सीट आई वह सर्थ जो लगी थी वह जनल बाचीत की पत्रकारों में तो ऐसी सर्थ होती है उसके बाद जो मैंने उनको फोन किया भी कुछ दिन पहले और क्या है इस बार का माहूल इस बार तो लग रहा है कुछ गरवड होने वाली है तो उन्होंने कहा कि नहीं देखिए अभी जो 40 से 40 सीड जीतने की बात कर रही थी बीजेपी अभी देखिए अमिश शाह ने परसो तरसो उनकी रैली थी अभी शाह महां जब थे तिन चार दिन पहले तो उन्होंने कहा देखिए अमिश शाह ने अपनी रैली में कहा कि हम 25 जीतेंगे इस बात से मुझे ये इशारा लग गया है कि कम से कम बीजेपी 40 नहीं जीतने जा रही है वह उन्होंने ये कहा है कि बीजेपी अब 40 नहीं जीतेगी क्योंकि हमिश शाह 25 कह रहे हैं तो आपको क्या लगता है कि इस बार का नरेटिव ममता बेनर जी अपने सिर की पट्टी से बदल नहीं पाएंगी पैर के प्लास्टर की तरह पिछली बार की तरह जी बिलकुल नहीं बहुत थोरा सा मैंने जैसे आपकी इसे पहले ही बोला है पुर्दीर साब कि थोरा सा बी इसे इसका असर नहीं परेगा और पिछली बार बीजेपी उनीज सीठी जीती थी कुछ ज्यादा इसलिए आप इसलिए पिछर गए आपने पचीस बोला था पचीस क्यों नहीं जीत पाई लगवा उसका कारण मैं बता रहा हूं कि बीजेपी के जो बहुत बरे सब बरे वर पिछली एलेक्सर ने बहुत सारे भोटर इसलिए भोट नहीं कर पाई कि क्या मैं बीजेपी को भोट करूं क्या पता बीजेपी जीत पाईगी जीत पाईगी चलो किसी और को फिर आगे देखे कि तो इस कारण से आपका 25 सीट वाला इस कारण से साथ पीछे रहा गया को पावरफुल पार्टी हो गई है और पिछले एलेक्सर में पिछले 2019 के लोग समाचुराव में कॉग्नेस और कॉपनिस्ट को 68 लाग वोट पर आथा 68 लाग लाग 12 पर से उसमें बीजेप प्रयास करेंगी कि हम जादा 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 वोट अपने पाले में करकर के बब्दा नहीं दिया तो अब क्या है कि कॉग्नेस पार्टी के जो भोटर से लाग 36 लाग जो भोटर है 32-35 लाग के आसपास वो लोग टैक्टिकली भी जा सकते हैं कि चलो हमको बब्दा को हरा रहा है हम तो आप एलेक्सर नहीं जीत रहा है तो वहां कि स्थिति ऐसी भी आ गई है कि इसको की टैक्टिकली भोट करके इनको हराने जीताने का एक पार्टी को हराने का दुसरे को जीताने का प्रयास करेगा तो वहां कि स्थिति जो है थोरी सी अलग है तो देखना है कैसे क्या हो कैसे मैं यह कहूंगा कि अगर जीत नहीं हुई पार्टी की तो भी उनके समर्थ पास खास्तोर से उनके मीडिया के लोगों के पास ये जरूर जवाब होगा कि ममताब एनर जी चोट में सर में चोट लगने की वज़े से बहुत जाद प्रचार नहीं कर पाई थी इसलिए शायद ऐसा होगा तो मैं कुछ एक नील की कवीता के साथ चुकी जो शुरुआज जो लाली कमीज पहन कर बोलता है जनता का नायक और जनता बढ़ जाती है रंगों में लाल और हरा रंग एक दूसरे को करते रहते हैं अकसर लह लुहान कलकत्ता में लेकिन इस बार रंग कोई और बिखरता दिख रहा है दीदी की चोट वोट और सपोर्ट ले पाएगी इस पर कम से कम राजनेति समिक्षों को तो शक है आज सीधी लकीर वी धिरेंद्र पुंडीर में इतना ही कल फिर किसी ऐसे ही मुद्धे पर बात होगी नमस्कार